देखिए क्वेश्चन आपका एग्जांपल नंबर 7.8 क्वेश्चन क्या कह रहा है? Sinusoidal voltage of peak value 283 volt and frequency 50 hertz is applied to a series LCR circuit. हमारे पास एक सीरीज एलसीआर सर्किट है, ठीक है, तो उसके लिए जो पीक वोल्टेज दे रखा है वो 283 वोल्ट है। ये आपका पीक वोल्टेज है, मतलब मैक्सिमम वोल्टेज 283 वोल्ट ये हमें गिवन है। frequency हमें दे रखी है 50 हर्ट्ज। फिर आगे लिखता है is applied to a series LCR circuit in which resistance ये दे रखा है, इंडक्टेंस भी दे रखा है और ये कैपेसिटेंस भी दे रखा है, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस आपका 3 ओम और आपका जो इंडक्टेंस दे रखा है वो दे रखा है 25.48 मिली हेनरी। तो इसे हेनरी में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो इसे आपको 10 की पावर माइनस थ्री से इसे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका हेनरी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये आपका इंडक्टेंस है और ये कैपेसिटेंस आपका दे रखा है two seven nine six microfarad. तो इसे आप seven nine six into ten की पावर माइनस सिक्स से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये फैराड में कन्वर्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। आगे यहाँ पे हमसे पूछता है find the impedance of the circuit. For LCR circuit हमें यहाँ पे impedance बताना है इसके लिए, ठीक है। तो जो impedance होता है, फर्स्ट पार्ट है इसका, ये impedance के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका Z is equal to R square plus X C minus X L का होल स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे मैंने X C minus X L का होल स्क्वायर लिखा है ना, आप X L minus X C का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो, दोनों से सेम ही आंसर आता है, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर हो रखा है तो ओवरऑल आपकी जो यहाँ पे की जो वैल्यू आएगी वो पॉजिटिव ही आएगी, ठीक है। तो देखो हमारे पास रेजिस्टेंस तो है यहाँ पे गिवन है रेजिस्टेंस, लेकिन हमें ये जो एक्स सी है और ये जो एक्स एल है ये कैलकुलेट करना पड़ेगा सबसे पहले। तो चलो इसे कैलकुलेट कर लेते हैं पहले। तो देखो एक्स एल क्या होता है आपका, एक्स एल होता है आपका ओमेगा एल। तो X L is equal to omega का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है आपका two pi into frequency into L. तो यहाँ वैल्यू पुट कर लेते हैं, टू इंटू पाई हो गया आपका थ्री पॉइंट फोर्टीन, frequency आपका फिफ्टी हर्ट्ज, इंडक्टेंस आपको ये दे रखा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका twenty five point four eight into ten की पावर माइनस थ्री। तो इसकी जो, इसे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई करने पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी एट, एट ओम। ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, इंडक्टिव रिएक्टेंस है। फिर हमें यहाँ पे एक्सी भी कैलकुलेट करना है, तो एक्सी कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसका फॉर्मूला होता है वन अपॉन ओमेगा सी। तो इसे मैं लिख सकता हूं ओमेगा का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका two pi into frequency into C. तो यहाँ पे जस्ट हमें वैल्यू पुट करनी है, तो ये हो जाएगा आपका one upon two into pi होता है आपका थ्री पॉइंट फोर्टीन, frequency आपका फिफ्टी, कैपेसिटेंस हमें ये दे रखा है, तो इसे यहाँ पे पुट कर देते हैं seven nine six into ten की पावर माइनस सिक्स। तो जब आप इसे सॉल्व करते हैं, सॉल्व करने पे ये आपका आएगा फोर ओम, ठीक है, फोर ओम। तो ये आपका कैपेसिटेटिव रिएक्टेंस है।
अब देखिए ये भी हमारा कैलकुलेट हो गया, ये भी हो गया, तो इसे यहाँ पुट कर लेते हैं, ठीक है। तो z is equal to हो जाएगा, r कितना दे रखा था, r तो था हमारा थ्री ओम, ये आपका r था, तो ये थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स सी हमारा दे रखा है फोर, एक्स एल दे रखा है हमारा एट, तो फोर माइनस एट का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका थ्री थ्री जा नाइन, फोर माइनस एट कितना होता है माइनस फोर, माइनस फोर का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो ये फाइनली हमें कितना मिलेगा, ये हो गया हमारा फाइव, तो ये आ गया हमारा impedance फाइव ओम। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, phase difference between the voltage across the source and the current. हमें वोल्टेज और करंट में phase difference बताना है। अब इसे कैसे बताया जाएगा, देखो बच्चों इतना आपको पता है कि जो टेन फाइव होता है इज इक्वल टू क्या होता है आपका X C minus X L divided by R होता है, ठीक है। इस फॉर्मूले से हम phase difference पता कर सकते हैं। फाई क्या है, phi is the phase difference between voltage and current, ठीक है। तो इस फाई को ही हमें कैलकुलेट करना है। एक और चीज बताता हूं बच्चों कि चाहो तो आप X C minus X L भी लिख सकते हो और X L minus X C भी लिख सकते हो, दोनों फॉर्मूलों में से किसी भी एक फॉर्मूले का आप यूज कर सकते हो। अब देखो एक और चीज बताता हूं, या तो आपका क्या होगा एक्स सी ग्रेटर होगा एक्सएल से, या तो ये हो सकता है कि एक्सएल ग्रेटर होगा एक्ससी से। अब इसका मतलब क्या होता है, अगर एक्ससी ग्रेटर होगा एक्सएल से तो इसका मतलब यह है कि एलसीआर circuit में जो आपका कैपेसिटर है वो डोमिनेटिंग है। तो कैपेसिटर अगर डोमिनेटिंग होगा तो इसका मतलब जो करंट होगा circuit में, जो करंट होगा वो लीड करेगा, मतलब वो वोल्टेज से फाई एंगल आगे होगा अगर एक्ससी ग्रेटर होता है एक्सएल से तो। और अगर एक्सएल ग्रेटर है एक्ससी से तो इसका मतलब यह होता है कि circuit में जो इंडक्टर है वो डोमिनेटिंग है। तो इंडक्टर अगर डोमिनेटिंग होता है तो circuit में जो करंट होता है वो लैग करता है। लैग करने का मतलब यह है कि circuit में जो करंट होगा वो वोल्टेज से फाई एंगल पीछे होगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने ये एक्सएल और एक्ससी कैलकुलेट किया था, तो आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि एक्सएल एक्ससी से ग्रेटर है, ये एट ओम है, ये फोर ओम है, तो हमारे पास ये वाली कंडीशन है, ठीक है। तो अगर ये वाली कंडीशन है तो इसका मतलब करंट क्या करेगा, लैग करेगा, ठीक है। तो चलो इसे फाई कैलकुलेट कर लेते हैं, मतलब, आ, करंट जो होगा वोल्टेज से फाई एंगल पीछे होगा, तो ये हो जाएगा आपका tan phi is equal to XC हमने पुट की कितनी वैल्यू थी एक्ससी की, ये था फोर, एक्ससी आपका फोर था, ये आपका एट था, रेजिस्टेंस आपका थ्री था, तो ये tan phi is equal to हो गया आपका minus four divided by three, तो इसे हम लिख सकते हैं phi is equal to tan inverse minus four by three लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे आपका क्वेश्चन ये कंप्लीट हो गया है, लेकिन एग्जाम में आपको इसकी वैल्यू गिवन होती है, परेशान होने वाली बात नहीं है। आपको कभी भी वैसे तो टेबल से देख करके आप इसकी वैल्यू लिख सकते हो, फाई एंगल पता कर सकते हो, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है, या तो आपके टीचर्स ब्लैक बोर्ड में इसका आंसर आपको गिवन कर देंगे, मतलब लिख दिया जाएगा बोर्ड में, या एग्जाम में ही इसकी वैल्यू गिवन होती है आपको, ठीक है। तो ये जो फाई आता है आपका, जो phase difference आता है वो आता है आपका माइनस फिफ्टी थ्री पॉइंट वन। अब देखो यहाँ पे क्या था, ये एक्सएल ग्रेटर है एक्ससी से, तो आपको लिखना है since XL is greater than XC, then जो करंट होगा, current in the circuit circuit में जो करंट होगा वो lag the voltage, lag the source voltage, lag the source voltage. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि सर्किट में जो करंट है वो वोल्टेज से फाई एंगल पीछे है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपका यहाँ पे जो एक्सएल है वो ग्रेटर है एक्सी से, तो इसका मतलब यह है कि, अ, सर, एलसीआर सर्किट में जो इंडक्टर है वो डोमिनेटिंग है, तो वो इंडक्टर का काम क्या होता है, वो करंट को वोल्टेज से, अ, पीछे रखता है, फाई एंगल पीछे रखता है, ठीक है। थर्ड पार्ट है यहाँ पे हमसे पूछा है power dissipated in the circuit. अब देखो इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो जो आपका power dissipated in the circuit होता है उसका फॉर्मूला होता है वी आई कॉस फाई। तो यहाँ पे वोल्टेज जो है हम आर एम एस वोल्टेज की बात कर रहे हैं और करंट जो है वो भी R M S voltage, R M S current की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये पावर डिसिपेटेड हो जाएगा आपका। देखो वी आर एम एस का जो फॉर्मूला होता है उसे हम लिख सकते हैं I R M S into Z लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका I R M S into Z, और ये आपका I R M S तो यहाँ पे है ही पहले से, और ये कॉस फाई है ना, तो कॉस फाई का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका आर अपॉन जेड, इसे power factor भी बोला जाता है। तो यहाँ पे हमें देखो ये power factor भी निकालना है ना, तो पावर, इसे power factor ही बोला जाता है। तो power factor का जो फॉर्मूला होता है वो आर अपॉन जेड होता है, ठीक है। तो इससे power factor निकल जाएगा आपका। तो यहाँ पे पा-, इसकी जगह में मैं लिख रहा हूँ आर अपॉन जेड, तो ये जेड से जेड आपका कैंसिल हो गया, तो ये पावर डिसिपेटेड हो गया आपका I R M S का स्क्वायर इंटू आर। अब ये I R M S हमें कैलकुलेट करना है, तो इसे कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? देखो सबसे पहले इस I R M S को कैलकुलेट कर लेते हैं क्योंकि ये हमें गिवन नहीं है। तो I R M S is equal to हो जाएगा आपका V R M S divided by impedance. अब वी आर एम एस भी हमारे पास नहीं है, अब वी आर एम एस तो नहीं है हमारे पास, लेकिन हमारे पास पीक वोल्टेज है। तो अगर पीक वोल्टेज है तो इस पीक वोल्टेज की मदद से हम क्या निकाल सकते हैं, वी आर एम एस निकाल सकते हैं। ये आपका पीक वोल्टेज है ना, तो पीक वोल्टेज अगर है तो हम वी आर एम एस निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो वी आर एम एस क्या होता है आपका, वी आर एम एस जो होता है आपका वो होता है आपका peak voltage divided by root two होता है। तो इसे यहां पे लिख देंगे हम I R M S is equal to V R M S की जगह में ये peak voltage divided by root two लिख दो, peak voltage divided by root two into Z लिख दो। तो बस इसी फॉर्मूले को हम कहां लिख देंगे, यहां पुट कर देंगे, ठीक है। तो ये power dissipated is equal to हो गया peak voltage divided by root two into Z, इसका ये स्क्वायर इंटू आर। तो ये क्या है आपका, ये आपका I R M S current है, ठीक है। तो देखो यहां हमें वैल्यू पुट करनी है। पीक वोल्टेज कितना दे रखा था, 283 दे रखा था। ये रूट टू का वैल्यू कितना होता है, 1.414 होता है, सबको पता है। तो root two into Z impedance कितना था, impedance हमने कैलकुलेट किया था फाइव, फाइव ओम। तो यहां पे आ जाएगा आपका 5, ये स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस था आपका 3, तो जब आप इसे सॉल्व करोगे ना तो इसे इसे सॉल्व करने पे आपको मिलेगी वैल्यू 40 और ये होल स्क्वायर भी है यहाँ पे पावर टू इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन हंड्रेड इंटू थ्री और ये हो जाएगा पावर डिसिपेटेड आ जाएगा आपका फोर्टी एट हंड्रेड वाट। तो ये आपका पावर डिसिपेटेड कैलकुलेट हो गया। और हमें देखो यहाँ पे फोर्थ क्या है, हमें ये power factor भी निकालना है। तो power factor के लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, ये है आपका आर अपॉन जेड, यही आपका power factor है, ठीक है। तो यहीं पे निकाल लेते हैं इसे power factor को। Cos phi is equal to हो जाएगा आपका R upon Z, cos phi is equal to R कितना कैलकुलेट किया था हमने, आर आपका था थ्री और जेड आपका था फाइव, तो cos phi is equal to हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट सिक्स। तो ये आपका power factor कैलकुलेट हो गया है और ये क्या है, वन से कम है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है।